दुनिया पर पड़ो भारी विराट, चिल्लाना रखो जारी। और ये चिल्लाना ही विराट के जीत का महामंत्र है। कैसे? ये रिपोर्ट देखिए सबसे पहले।
मैदान पर विराट का चीखना और चिल्लाना दुनिया के बड़े बड़े क्रिकेटरों को अखर रहा है। दक्षिण अफ्रीका के महान ऑलराउंडर जैक कैलिस ने हाल ही में विराट के चीखने और चिल्लाने में क्या कहा, पहले वो सुनिए।
विराट बेहद आक्रामक हैं। ये उनके लिए फायदेमंद हो सकता है, लेकिन उन्हें देखना होगा कि इससे टीम को फायदा मिल रहा है या नहीं। उन्हें अपना चीखना चिल्लाना थोड़ा कम करना चाहिए। महिला टीम इंडिया की पूर्व क्रिकेटर और मशहूर माइंड कंडीशनिंग कोच जया शर्मा ने विराट के चीखने चिल्लाने और उनके चैंपियन बनने का वैज्ञानिक कारण बताया।
ये एक साइंटिफिक प्रूवन मेथड है कि जिस प्लेयर को जिस तरीके का तरीक जो तरीका है वो सूट करता है और उस चीज़ से उनकी परफॉर्मेंस को अगर एनहांसमेंट मिलती है तो वो उनकी अपनी मोटिवेशन के लिए रादर देन किसी और को गुस्सा शो करने में या किसी और को निगलेक्ट करने में।
लक्ष्य का पीछा करने में विराट के 111 पारियों में 20 शतक हैं, जो वर्ल्ड रिकॉर्ड है। अफ्रीका दौरे पर टेस्ट और वनडे दोनों में शतक लगाने वाले विराट एशिया के पहले और दुनिया के दूसरे ही बल्लेबाज हैं। उनसे पहले सिर्फ रिकी पॉन्टिंग 2006 में ऐसा कर सके थे। विराट के इंटरनेशनल मैचों में कुल 55 शतक हैं। विराट हर 5.9 यानी हर छह पारी में एक शतक लगाते हैं। ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। तीनों फॉर्मेट में 50 से ज्यादा की औसत वाले हिंदुस्तान के इकलौते बल्लेबाज हैं विराट। बतौर कप्तान टेस्ट में उनके 14 शतक भारतीय रिकॉर्ड हैं। बतौर कप्तान वनडे में 12 शतक भी भारतीय रिकॉर्ड हैं।
साफ है कि विराट जब चीखते चिल्लाते हैं तो हमेशा उसके पीछे कारण गुस्सा नहीं होता है। विराट को चीखने से ताकत मिलती है और अब ये साइंटिफिक तौर पर साबित भी हो चुका है। तो हम विराट को तो यही सलाह देंगे कि दुनिया को डराते रहो, विराट खूब चिल्लाते रहो। Kuntal Chakraborty, ABP News, Centurion.
तो देखा आपने कि विराट के चीखने चिल्लाने के पीछे क्या सीक्रेट है। वैसे यही बात गोपी चंद ने भी कहा था पीवी सिंधु को, और उसका नतीजा आप सब देख सकते हैं।
I think aggression I think इतने बड़े स्टेज पे I think momentum aggression ये इंपॉर्टेंट चीज़ है और जिस तरह के सिंधु का फिजिकल एबिलिटी है उसमें जाहिर है कि अगर वो एग्रेसिव रहेगी तो और उसको पावर में और दुगनी ताकत आएगी।
एक अलग वो मिलता है डिटर्मिनेशन, aggression चीखने चिल्लाने से। हालाँकि स्क्रीन पर वो देखना कितना अच्छा लगता है ये आप सब बेहतर जानते होंगे, लेकिन फिलहाल हम बात यहाँ पर विराट कोहली की कर रहे हैं। चलिए सीधे आपको हम ले चलते हैं सेंचुरियन ग्राउंड रिपोर्ट देने के लिए, क्योंकि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर विराट कोहली की। कुंतल, हमें यह बताइए कि पिछले मैच जीतने के बाद, सीरीज जीतने के बाद, अब कप्तान विराट कोहली ने कहा है कि वो अब मौका मौका खेलेंगे। वो कोशिश करेंगे कि बाकी सभी खिलाड़ियों को जिनको अब तक मौका नहीं मिला उनको छठे वनडे में खिलाएँगे। क्या रिपोर्ट है आपके पास?
देखिए, बिल्कुल सही है, आप, आप, आपका जो बात है बिल्कुल सही है, क्योंकि जो खिलाड़ियों को मौका नहीं मिला है उनको मौका मिलेगा आखिरी वनडे मुकाबले में। और सिर्फ यही नहीं, एक रोटेशनल प्रैक्टिस सेशंस के बारे में भी यहाँ सोचा जा रहा है भारतीय टीम द्वारा, क्योंकि 2019 वर्ल्ड कप से पहले 105 दिन का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खेलना है भारतीय टीम को और करीब 30 दिन का आईपीएल मैचेस खेलना है, तो ओवरऑल 135 दिन क्रिकेट खेलना होगा 2019 वर्ल्ड कप से पहले। तो रोटेशनल पॉलिसी अब अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में देखा जाएगा, ऐसा ही इंडिकेशन है भारतीय टीम की तरफ से। और सिर्फ यही नहीं, प्रैक्टिस सेशंस में भी देखा जाएगा कि एक दिन अगर कुछ प्लेयर्स आए तो दूसरे दिन बाकी प्लेयर्स आएंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा रेस्ट भारतीय खिलाड़ी लेंगे नेट्स में और ऐसे ही आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे 2019 वर्ल्ड कप से पहले। तो रोटेशनल प्रैक्टिस, रोटेशनल प्लेइंग दोनों ही देखने को मिलेगा। रोटेशनल प्रैक्टिस के बारे में हम लोग इससे पहले ज़्यादा सुना नहीं था, लेकिन शायद भारतीय टीम ऐसा ही करने वाली है 2019 वर्ल्ड कप को ध्यान में रखते हुए।
जी, बहुत अहम चीज यहां पर कुंतल चक्रवर्ती ने बताया अपने ground रिपोर्ट पे कि आमतौर पर अब तक ऑप्शनल प्रैक्टिस होता था, लेकिन अब रोटेशनल प्रैक्टिस भी होगा।
लेकिन आपने जो कहा sixth one day match में नए खिलाड़ियों को जरूर मौका मिलेगा। विवेक,
यानी कि अगर आपको याद हो तो विराट कोहली ने यह साफ तौर पर कह दिया था कि 2019 विश्व कप की तैयारी इस सीरीज से शुरू हो चुकी है और इसी प्रैक्टिस की तैयारी में यहां पर जो बात यहां पर कुंतल चक्रवर्ती कह रहे हैं कि वो अब कंसंट्रेट करेंगे कि हर खिलाड़ी को थोड़े मैचेस मिले। पर कुंतल, मेरा सवाल यही है कि क्या टीम इंडिया के मैनेजमेंट ने यह तय कर लिया है कि उनका नंबर चार का खिलाड़ी कौन होगा? अगर दिनेश कार्तिक और मनीष पांडे को कल जगह मिलती है तो वो कौन से पोजीशन पर खेलेंगे कुंतल?
देखिए, नंबर चार की जो जगह है उसमें तो अजिंक्य रहाणे ही फेवरेट है, ये सबको पता है, क्योंकि इंग्लैंड में जब खेल होगा तो बॉल मूव करेगी वहाँ, तो अजिंक्य रहाणे बिल्कुल फेवरेट है। लेकिन कोई रिजिड माइंडसेट लेकर लेकर भारतीय टीम आगे नहीं बढ़ रहा है, क्योंकि सबको मौका दिया जाएगा। तो आप जैसे कह रहे हैं कि मनीष पांडे किस जगह में खेलेंगे, अब देखना ये होगा कि मनीष पांडे को पाँच पाँचवें स्लॉट में भेजते हैं कि नहीं भारतीय टीम मैनेजमेंट। आ, लेकिन चार आ, का जो नंबर फोर का जो पोजीशन है फिलहाल तो ऐसा ही लग रहा है अजिंक्य रहाणे फेवरेट है, क्योंकि आ, थोड़ा बहुत इधर उधर करके दे, देखे इससे पहले भारतीय टीम मैनेजमेंट ने, लेकिन उसका फल जो है अच्छा नहीं आया था टेस्ट क्रिकेट में।
जी
उसके आगे अजिंक्य रहाणे आकर साबित कर दिया क्योंकि बड़े मैच के खिलाड़ी है, तो नंबर चार में तो अजिंक्य रहाणे ही फेवरेट है।
जी हां, तो सुना आपने ग्राउंड रिपोर्ट कुंतल चक्रवर्ती की। विराट कोहली कल एक और नया रिकॉर्ड बनाने वाले हैं। वो अपनी कल 200 पारी खेलेंगे, यानी 200 इनिंग खेलेंगे। मैचेस तो वो ज्यादा ही खेल चुके हैं, लेकिन आपको बता दें कौन कौन से रिकॉर्ड्स वो बना सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं रोहित शर्मा ने सबसे ज्यादा चार सौ इक्यानवे रन बनाए, विराट ने चार सौ उनतीस रन बनाए हैं, तो बहुत ज्यादा पीछे नहीं है विराट। बायलैटरल सीरीज में सबसे ज्यादा रन बनाने के रिकॉर्ड से बायलैटरल सीरीज में सबसे ज्यादा रन का रिकॉर्ड फिलहाल रोहित के नाम है, जो अब कल विराट के नाम भी हो सकता है, जिस फॉर्म में है, वर्ल्ड रिकॉर्ड से वो सिर्फ तिरसठ रन दूर हैं। यहाँ पर विराट कोहली एक बायलैटरल सीरीज में सबसे ज्यादा शतक का रिकॉर्ड भी वो विराट कोहली बना सकते हैं। हम सीधा चलते हैं कुंतल चक्रवर्ती के पास। कुंतल, यही सवाल मेरा आपसे पूछने का है कि क्या विराट कोहली ने अब साफ कहा है कि वो किसी रिकॉर्ड्स के लिए नहीं खेलते हैं, लेकिन सबकी नजरें विराट पर है और उनके रिकॉर्ड्स पर है।
जी बिल्कुल, विराट तो बार बार यही कहते हैं कि वो रिकॉर्ड्स के लिए नहीं खेलता है, लेकिन हर मैच में कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स बन जाता है और ऐसा ही खिलाड़ी है विराट कोहली। भले ही वो कहे कि रिकॉर्ड्स के लिए वो नहीं खेलते हैं, लेकिन जिस तरह का बल्लेबाजी वो कर रहे हैं और दक्षिण अफ्रीका में इससे पहले ही शुरू हो चुकी है बहुत महीनों से, लेकिन सबको लगा था कि शायद ये फॉर्म ज़्यादा दिन तक बरकरार रही नहीं रहेगा, लेकिन विराट का फॉर्म वैसा ही चल रहा है और दक्षिण अफ्रीका में टेस्ट क्रिकेट में वैसा था, एक दिवसीय क्रिकेट में तो और भी अच्छा हो गया है। तो कौन सा रिकॉर्ड उनके नाम होगा हर रोज़ किसी को भी पता नहीं है और मैच के बाद ऐसा पता चल रहा है कि हर रोज़ नया नया रिकॉर्ड्स बन रहा है और इस तरह का बल्लेबाजी वो अगर करेंगे तो एक दो साल में शायद जितना भी रिकॉर्ड्स है बैटिंग बैटिंग में जितना भी रिकॉर्ड्स है बल्लेबाजी में सब कुछ तोड़ देंगे।
जी हाँ, बिल्कुल यही खासियत है यहाँ पर विराट कोहली की कि जो मैच वो खेलते हैं उसमें एक नया रिकॉर्ड बन जाता है और उम्मीद यही कि विराट रन बनाते जाएँगे और साथ ही साथ चिल्लाते भी जाएँगे, क्योंकि आज के शो में हमने आपको दिखाया कि विराट के लिए चिल्लाना कितना जरूरी है और क्यों।
ये है ABP News आपको रखे आगे।